आप सभी का Simplified Science के इस चैनल में स्वागत है। आज हम क्लास नाइन्थ के थर्ड चैप्टर जिसका टाइटल है एटम एंड मॉलिक्यूल्स, अणु और परमाणु, इसका फोर्थ पार्ट करेंगे। और इसके अंदर जो हम मेन डील करने जा रहे हैं वो रहेगा mole concept and its calculation. अब इसको करने से पहले हम पहले यूनिट्स की बात करते हैं कि इकाई क्या है। अब वन डजन, इसका मतलब ट्वेल्व एग्स यहाँ पर एग्जाम्पल लिया गया है। ये कुछ भी हो सकता है, बारह केले हो सकते हैं, बारह ऑरेंजेस हो सकते हैं, कोई भी क्वांटिटी। वन डजन मीन्स ट्वेल्व। अगर हम रीम की बात करें तो वन रीम मीन्स फाइव हंड्रेड पेजेस। इसी तरह वन क्विंटल मीन्स हंड्रेड के जी, वन तोला मीन्स टेन ग्राम, वन ग्रॉस मीन्स वन फोर्टी फोर थिंग्स, कुछ भी हो सकता है, एक सौ चालीस चीजें मिल जाती है तो एक ग्रॉस। अब इसी तरह हमारा वन मोल, तो वन मोल भी कोई ना कोई एक यूनिट है। अब इस वन मोल के अंदर क्या अमाउंट रहेगा, क्या संख्या रहेगी पार्टिकल्स की, इसी के बारे में आज हम करेंगे। अब इसको करने से पहले हमारे पास ये है कि जो mole concept आया, ये आया क्यों और ये कहाँ यूज होता है। ये मेनली यूज होगा स्पेशली केमिस्ट के लिए, या हम बात करेंगे कि कोई भी मैटर है उसके अंदर एटम्स कितने हैं उनको आइडेंटिफाई करने के लिए। और ये सबसे पहले दिया गया था विलियम ओस्टवाल्ड ने 1896 में दिया था और इसको यूनिवर्सली एक्सेप्ट किया गया था 1967 में। अब चलिए इसके बारे में बात करते हैं कि मोल है क्या चीज है। अब ये मोल जो है इसको हम अलग-अलग तरीके से लेते हैं। It is the number of atoms और the molecules in one gram of hydrogen और twelve gram of carbon. It's the number is six into ten raised to power twenty-three. It is also the one mole. Or six into ten raised to power twenty-three. It is known as Avogadro's number or Avogadro's constant. Actually इसकी जो वैल्यू रहती है six point zero two two into ten raised to power twenty-three, लेकिन यहाँ पर लिया गया है six into ten raised to power twenty-three. Then one mole of atom of any element will have the mass equal to relative atomic mass expressed in grams. अब हम आपेक्षिक परमाणु द्रव्यमान क्या होता है, रिलेटिव एटॉमिक मास, इसके बारे में भी करेंगे। ये ऑल्दो हमने पिछले यूनिट्स में भी कर लिया है। अगर हम इसकी डेफिनेशन देते हैं मोल की, तो मोल क्या है? पदार्थ की वह मात्रा जो कि कार्बन बारह तत्व के बारह ग्राम में उपस्थित परमाणुओं की संख्या के बराबर हो।
Amount of substance that contain the same number of entities. Entities atoms भी हो सकते हैं, मॉलिक्यूल्स भी हो सकते हैं, आयंस भी हो सकते हैं। और कितनी एंटाइटीज होनी चाहिए? उसके बराबर जो कि 12 ग्राम कार्बन 12 के अंदर उपस्थित हो। कार्बन 12 इसलिए लिखा है क्योंकि कार्बन के हमारे तीन आइसोटोप्स होते हैं, कार्बन 12, कार्बन 13 एंड कार्बन 14। तो हम यहाँ कार्बन 12 वाला आइसोटोप की बात कर रहे हैं कि 12 ग्राम कार्बन 12 में जितने एटम्स होंगे वो एक मोल के बराबर होता है। अब ये जो मोल है, अब एग्जाम्पल ये आपके सामने आ रहा है कि इसका एटॉमिक मास हो गया 12 ग्राम, तो इसका मतलब it is a gram atomic mass और gram atomic mass is equal to 1 mole और 1 मोल कंटेन्स 6.022 into ten raised to power 23 atoms of carbon, क्योंकि कार्बन की बात करें तो यहाँ कार्बन के एटम्स ही रहेंगे। अब आगे हमको दिया हुआ है कि एक मोल पदार्थ का द्रव्यमान उस पदार्थ के आपेक्षिक ग्राम परमाणु द्रव्यमान या आपेक्षिक ग्राम अणु द्रव्यमान के बराबर होता है। हमने पिछले वाले चैप्टर्स में क्या था कि हम मास कैसे निकालते हैं, मास की कैलकुलेशन कैसे करते हैं, और उसकी यूनिट हमने यू पढ़ी थी। अगर हम उसी यू को जी से रिप्रेजेंट कर दें तो बन जाता हमारा ग्राम मॉलिक्यूलर मास। और इन दोनों में बहुत फर्क है। बेशक हमारी कैलकुलेशन सेम थी, हमने यू की प्लेस पे जी लिख दिया तो ग्राम एटॉमिक मास बन जाता है, अदरवाइज यू हमारा सिंपल एटॉमिक मास होता है। अब इन दोनों में क्या डिफरेंस रहता है, आप चलिए देखिए। अगर हम हाइड्रोजन का एटॉमिक मास की बात करते हैं तो एक यू, लेकिन अगर इसी को हमने ग्राम में रिप्रेजेंट कर दिया तो ये बन गया हमारा 1 ग्राम। तो इसका मतलब it is called as a gram atomic mass. ये हमारा रिलेशन में आ गया इसके। अब इन दोनों में फर्क क्या है? जब हम एक you hydrogen की बात करते हैं तो ये सिर्फ एक एटम का मास है, और जब हम एक ग्राम की बात करते हैं तो ये एक मोल एटम का मास है। एक मोल एटम का मतलब 6.023 into ten raised power 23 इतने एटम्स का मास होगा एक ग्राम। इसका मतलब जो एक यू है वो एक ग्राम से बहुत छोटा है, क्योंकि एक ग्राम तब बनेगा जब उसके अंदर 6.023 into ten raised power 23 atoms इकट्ठे हो जाएंगे, इन सबका भार तब एक ग्राम जाके होगा। तो यू और जी में फर्क क्या हुआ? जब यू की बात करेंगे तो सिर्फ एक एटम का, किसी भी इसका, ये हाइड्रोजन है तो हाइड्रोजन की बात करेंगे। अब दूसरा एग्जाम्पल देख लो, ऑक्सीजन का 16 इसका मास है तो 16 यू एक एटम का है मास, और 16 ग्राम मतलब एक मोल एटम का मास, और एक मोल एटम मतलब 6.023 into ten raised power 23 atoms का। अगर वाटर की बात करते हैं, वाटर का हमने मास निकाला था 18 यू, और ये 18 यू का मतलब एक मॉलिक्यूल वाटर का मास। जब हम जी की जी लगा देंगे तो ये एक मोल, एक मोल का मतलब इतने मॉलिक्यूल्स। अब ऊपर हम एटम्स की बात कर रहे थे, यहाँ एटम्स हैं, अब यहाँ मॉलिक्यूल्स की बात करें क्योंकि ये वाटर हमारा अकेला मॉलिक्यूल है। अगर हम वाटर को देखें तो एच टू ओ, तो दो हाइड्रोजन होता है और एक ऑक्सीजन होता है, दोनों दो और एक तीन, तो इसलिए हमने कर दिया three into six point zero two three into ten raise power twenty three atoms, इसलिए थ्री लिखा है और थ्री लगाने के बाद यहाँ एटम्स इसलिए कर दिया गया है। अब इसी तरह से एक मोल को अगर रिप्रेजेंट करना है इसके अलग अलग तरीके हैं। अब ये आपके पास अलग अलग ग्राफ आ गया। One mole is equal to six point zero two three into ten raise power twenty three particles, ये एटम्स भी हो सकते हैं, आयंस भी हो सकते हैं, मॉलिक्यूल्स भी हो सकते हैं। एक mole is equal to atomic mass, अगर एटम है तो उसके ग्राम एटॉमिक मास के बराबर होगा, अगर ये मॉलिक्यूल है तो gram molecular mass is equal to one mole, मतलब वन मोल बहुत तरीकों से हो सकता है। ग्राम एटॉमिक मास भी हो सकता है, ग्राम मॉलिक्यूलर मास भी हो सकता है, इतने पार्टिकल्स भी हो सकते हैं, और या अगर हम गैस की बात करें तो 22.4 लीटर वो भी एक मोल के बराबर होगा। अब वन बाय वन इन सबको थोड़ा सा एग्जाम्पल रिलेट करते हैं। अब यहाँ एक चीज देखिए, हमारे पास दो अलग अलग चीजें, एक कार्बन है और एक कॉपर है। हमने कार्बन को 12 ग्राम ले लिया वे करके, और इसी तरह से हमने कॉपर को ले लिया sixty point, sixty three point five. अब ये इसका ग्राम एटॉमिक मास है कॉपर का, और ये कार्बन का ग्राम एटॉमिक मास है। बेशक दोनों का मास अलग अलग है, 12 gram is equal to one mole, क्योंकि कार्बन 12 ग्राम के बराबर होगा। कॉपर का 63.5 gram is equal to one mole. बेशक दोनों का मास अलग अलग है, लेकिन जब दोनों वन मोल होंगे तो इनके अंदर जो पार्टिकल्स होंगे उनका नंबर हमेशा एक जैसा ही रहेगा। The number will be 6.02 into ten raised to power 23। मतलब आपके पास किसी भी सब्सटेंस का ग्राम एटॉमिक मास अलग-अलग हो सकता है, लेकिन जितना भी ग्राम एटॉमिक मास होगा एक मोल के बराबर होगा और उनके पार्टिकल्स की संख्या हमेशा एक जैसी रहेगी। अब एक एग्जांपल यहाँ पे दिया है कि वन मोल में इतने ही पार्टिकल्स क्यों आते हैं, इसे कम ज्यादा क्यों नहीं है। इसको एग्जांपल देने के लिए यहाँ पे किया है कि हमने मॉलिक्यूल जो संख्या आई वो कैसे निकलेंगे, mass of one mole divided by mass of one molecule. अभी दोनों अलग-अलग है। अगर एटम की बात करेंगे तो mass of one mole atom, mass of one atom.
मोलर मास एक इधर यहाँ पे मोलर मास है या एक एटम का। अगर वाटर की बात करते हैं तो वाटर का 18 you mass of हमारे पास वन मॉलिक्यूल है और वाटर का मोलर मास मतलब एक मोल का मास ग्राम में चला गया, तो वन मोल का 18 जी अपॉन 18 यू. अब यू और जी का तो कोई कंपैरिजन नहीं रहेगा, अब की यूनिट बराबर करनी है तो one A M U, one U जिसको हम एटॉमिक मास यूनिट बोलते हैं, it is equal to one point six six into ten raise to power minus twenty four. जब इसको हम इक्वेट करते हैं, यू की जगह पे हमने ये लगा दिया और जब हम कटिंग करेंगे तो वैल्यू आ जाएगी six point zero two three into ten raise to power twenty three. आप इसको किसी और एग्जाम्पल से भी ले सकते हैं। कार्बन का ले लीजिए, कार्बन के केस में मोलर मास 12 ग्राम हो जाएगा और एक एटम का मास 12 यू हो जाएगा, तो 12 से 12 कट गया, remaining value will remain the same. इसका मतलब हर एक में जो पार्टिकल्स रहेंगे दे विल रिमेन कांस्टेंट। अब ये कुछ एग्जाम्पल आपके सामने दिए, मैं एक, एक आध एग्जाम्पल इसकी बात, वाटर की बात करूंगा। इसका फॉर्मूला एच टू ओ, तो इसका मास अगर हम वैसे बात करते हैं ग्राम मॉलिक्यूलर मास 18 ग्राम और वैसे मॉलिक्यूलर मास होगा 18 यू ग्राम, और जब ग्राम मॉलिक्यूलर मास होगा ये एक मोल के बराबर होगा। एक मोल के अंदर इतने मॉलिक्यूल्स, मॉलिक्यूल टर्म क्यों दिया, क्योंकि ये दो से ज्यादा एटम्स हैं तो ये मॉलिक्यूल बन गया। हाइड्रोजन कितने इसके अंदर, दो, तो हमने बात कर ली two into six point zero two three into ten raise to power twenty three atoms of hydrogen. Oxygen कितना, एक, तो यहाँ एक रहने दिया, एक मल्टीप्लाई बाय इतने एटम, तो इन दोनों को ऐड कर दो, टू इंटू ये आ गया और वन इसका टू और one three, three into six point zero two three ten raise to power twenty three, ये टोटल एटम्स हो जाएंगे किसके अंदर, एच टू ओ के एक मोल के अंदर। इसी तरह कोई हमारा आयनिक कंपाउंड होगा तो वो आयंस में चेंज हो जाएगा। यहां हमने एटम्स लिखाए हैं और दूसरे पार्ट पे हम इसके आयंस लिख देंगे, क्योंकि सोडियम का आयन एक है तो इसलिए six point zero two three into twenty ten की power twenty three ions of sodium हो गया, और क्लोराइन का वन है तो इतना हो गया, टोटल वन और वन टू, तो इतने टोटल आयंस हो गए। तो this is a simple calculation कि आप कैसे इसको फाइंड आउट कर सकते हो। अब नंबर ऑफ मोल्स निकालने के लिए हमारे पास क्या फॉर्मूला रहता है, गिवन मास मतलब जो मास हमें दिया है, मोलर मास जो हमने कैलकुलेट किया है पिछले वीडियोस में भी कैलकुलेट किया है, वाटर का मोलर मास जैसे 18 ग्राम हो गया, ठीक है। अब मान लो कि क्वेश्चन दिया हुआ है कि 52 ग्राम के अंदर कितने मोल्स होंगे, फॉर्मूला ये रहेगा गिवन मास, गिवन मास कितना है 52। अब हीलियम का हमें मास पता होना चाहिए, हीलियम का मास होता है फोर you, तो एटॉमिक मास फोर you हो जाएगा, लेकिन हम उसके ग्राम की बात करेंगे फोर जी हो जाएगा। तो इसका मतलब ये आपके पास capital M is a molar mass, small m is a given mass, तो 52 divided by 4 it will be equal to the 13 moles. अब यहाँ नंबर ऑफ पार्टिकल्स से देख लीजिए, given number of particles divided by Avogadro's number. अब ये एन नॉट ये वैल्यू फिक्स रहती जो हमने कैलकुलेट किया था कितना, 6.022 10 की पावर 23। अब इतने पार्टिकल्स, ये गिवन पार्टिकल्स आ गए तो गिवन नंबर्स, और एवोगेड्रो की संख्या कितनी रहती है 6.022 10 पावर 23। तो अगर हमने नंबर ऑफ मोल्स पार्टिकल्स ये यहाँ निकालने हैं तो नंबर ऑफ पार्टिकल्स कितने हो जाएंगे हमारे पास, नंबर ऑफ मोल्स अगर इसी से निकालने हैं तो गिवन दे दिया इतना और एवोगेड्रोस नंबर दिया इतना, जब इसको कटिंग करेंगे तो it will be equal to 2। तो दिस इज, इसी तरह से हम हमने 8 ग्राम के अंदर कितने पार्टिकल्स हैं, अभी पहले हमने मोल्स निकाले, पार्टिकल्स निकाले, अब 8 ग्राम के अंदर कितने पार्टिकल्स होंगे, तो इसको निकालने के लिए हमारे पास एक और फॉर्मूला आ गया, that is a given mass divided by molar mass, और यहां पर आ गया एवोगेड्रोस नंबर। तो इसी ढंग से अगर हम इसको कैलकुलेशन करते हैं तो कैलकुलेशन करने पे हमारे पास क्या आ जाएगा, मोलर मास O2 क्यों किया, क्योंकि ऑक्सीजन अकेला कभी एग्जिस्ट नहीं करता, इसलिए ये two into sixteen equal to thirty two gram. तो गिवन मास कितना है, 8 ग्राम। तो फॉर्मूले के अकॉर्डिंग अगर हम यहां देखते हैं तो हमारे पास क्या हो जाएगा, eight upon thirty two into six point zero two into ten raised power twenty three. So this is equal to the, इसका मतलब 8 ग्राम ऑक्सीजन के अंदर हमारे पास इतने सारे पार्टिकल्स आ जाएंगे। तो अगर हम इसको ध्यान से देखें तो सारा जितना भी वो सारे का सारा एक दूसरे के साथ इंटर रिलेटेड है कैलकुलेशंस से। अब इसी तरह से हमारे पास वॉल्यूम की बात करते हैं, तो गैस की बात करेंगे तो एक मोल में कितना हो जाएगा, 22.4 लीटर। अगर आपने नंबर ऑफ मोल्स निकालने हैं तो वॉल्यूम को 22.4 लीटर से डिवाइड कर दो, और अगर उल्टा करना है तो 22.4 से मल्टीप्लाई कर दो मोल्स को, उतने हमारा वॉल्यूम आ जाएगा। और ये हमारे पास सिर्फ गैस के लिए आता है 22.4 लीटर्स वाला कंसेप्ट। अब इसी तरह इसमें हमने क्या किया था, Mole concept कैसे होता है, कैलकुलेशंस कैसे करते हैं और कौन-कौन से फॉर्मूलेज हैं। ये फॉर्मूलेज जो हमने सिर्फ 9th क्लास तक के लेवल के किए। और इसी के साथ बहुत-बहुत धन्यवाद।